हेलो भाई, मैं हूं Aasif Subhani और ये वीडियो भाई थोड़ी अलग टाइप से स्टार्ट हो रही है, क्योंकि अभी मैं बैठा हुआ हूं घास के ऊपर और अपने पास है ये टाटा की कार की चाबी, ये देख रहे हो चाबी। और भाई इस ग्रीनिश चीज़ को डिफाइन करने के लिए अपने पास है टाटा की तरफ से आने वाली टियागो, वो भी इलेक्ट्रिक वाली। मतलब टाटा वाले ना भाई इलेक्ट्रिक कार मार्केट में कब्जा करते जा रहे हैं अपने इंडियन मार्केट में। पहले तो नेक्सॉन लाया, फिर टिगोर लाया, उसके बाद ये टियागो ला करके मार्केट में उतार दिया है। मतलब देख रहे हो इतनी छोटी सी कार है, इसमें कंपनी वाले आपको आगे साइड में मोटर दे देते हैं, पीछे साइड में बैटरी दे देते हैं और इलेक्ट्रिक कार बनाकर दे देते हैं कि लो भाई आप भी रोड पर इलेक्ट्रिक कार के मज़े लो कम दाम में। तो ये है tiago ev की सबसे टॉप मॉडल XZ प्लस के नाम से आती है, लॉन्ग रेंज के साथ। दो तरह की आती है इसमें रेंज, एक आती है मिडिल रेंज जो आपको बेस वेरिएंट में मिलेगी और उसके ऊपर वाले में जाने लगते हो तो वहाँ से आपको लॉन्ग रेंज वाली जो है वो वेरिएंट देखने को मिल जाती है। इसकी आपको एक शोरूम पड़ जाती है ग्यारह लाख अस्सी हज़ार रुपये और ऑन रोड लेने जाते हो तो अपने पटना बिहार में चली जाती है साढ़े बारह लाख रुपए के करीब। यानी साढ़े बारह लाख रुपए में आपके पास एक इलेक्ट्रिक कार हो जाएगी, साथ में मजबूती भी हो जाएगी। जैसे कि उसकी एक एग्जांपल आप यहीं पर देख लो, आपको अच्छी खासी मजबूत इलेक्ट्रिक कार मिल जाएगी और साथ में फीचर्स भी भाई आपको अच्छे खासे मिल जाएंगे और दिखने में तो थोड़ी कूल कूल सी लगती ही है। टोटल इस रिमोट में मिल जाते हैं चार बटन्स, गाड़ी आपको लॉक करने से रिलेटेड, अनलॉक करने से रिलेटेड, और ये मिलते हैं आपके हेडलाइट ऑन करने के, और इसे प्रेस रखते हो तो टेलगेट हो जाती है अनलॉक। पीछे साइड में आपको टेल लैंप जो है सारा नॉर्मल हेलोजन वाला मिलता है। इस जगह टाटा का लोगो हो गया, tiago ev लिखा हुआ आता है और रियर कैमरा आपको एक जो है सेंसर यहाँ पर मिल जाते हैं, जिसे प्रेस करते ही आपकी टेलगेट हो जाती है अनलॉक। रियर वाइपर भी मिल जाते हैं, defogger, high mount stop lamp, और रूफ जो है ये आपको पियानो ब्लैक कलर की मिलती है, यानी डुअल टोन कलर कह सकते हैं इस वाले वेरिएंट को। ऊपर साइड में आपको ब्लैक कलर की रूफ मिलेगी, यहाँ पर आपको वाइट कलर मिलेगी। अंदर साइड में तो भाई फीचर्स के ना अच्छे खासे भीड़ लगे हुए हैं। यहाँ पर आपको मिल जाती है बूट स्पेस ठीक ठाक, जो नॉर्मल आती है पेट्रोल डीजल उससे कम मिलती है, क्योंकि कंपनी वाले इसमें आपको बैटरी की जो सिस्टम है वो यहाँ पर लगा करके देते हैं, इस वजह से आपकी बूट थोड़ी जाती है कम। और ये चार्जिंग सॉकेट ये सारा चीज़ मिल जाता है। नॉर्मल ये घर पर करने वाला है, यानी आप पंद्रह एम्पियर वाली जो चार्जर आती है घर में उससे इस गाड़ी को भी कर पाओगे चार्ज। यहाँ पर आपको पार्सल ट्रे मिल जाते हैं। चार्जिंग के टाइम वाइम वो थोड़ी देर में बताते हैं आपको। इस जगह आते हो साइड में तो यहाँ पर आपको मिलते हैं डोर हैंडल्स के ऊपर piano black colour. Front side में यहाँ पर भी आपको मिल जाते हैं पियानो ब्लैक कलर। इस जगह रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको ओ आर वी एम मिलते हैं, नीचे साइड में इंडिकेटर मिल जाती है और ईवी लिखी हुई इस जगह मिलती है।
और टायर साइज जो है वो मिलता है एक सौ पचहत्तर बाई पैंसठ आर चौदह, यानी चौदह इंच का आपको स्टील रिम ही मिलता है। बस देखने में ये थोड़ा आपको धोखा करे कि ये आपका एलॉय व्हील है, बट वैसा कोई चीज़ मिलता है नहीं। ये ऊपर से कैप लगा हुआ है। फ्रंट में डिस्क ब्रेक कैलिपर मिल जाएगा, पीछे साइड में आपको नॉर्मल ड्रम ब्रेक मिलता है। नेक्सॉन में ना बैटरी की जो पैक लगी हुई है वो नीचे साइड में लगी हुई है, लेकिन इसमें पीछे साइड में लगी हुई है। फ्रंट साइड आते हो तो इस जगह आपको मिल जाती है अगेन टाटा की लोगो, पियानो ब्लैक कलर की ग्रिल, और इसकी जो डिज़ाइन है वो भाई देखकर दिल खुश सा हो जाता है। मतलब ना इलेक्ट्रिक वाला जो होता है फील, वो चीज़ आपको ये गाड़ी कहीं ना कहीं दे देती है। इस जगह आपको डीआरएल मिल जाएंगे एलईडी वाले, फॉग लैम्प भी मिल जाते हैं, और लो बीम के लिए प्रोजेक्टर वाली मिलती है, हाई बीम के लिए रिफ्लेक्टर वाली मिलती है, इंडिकेटर। सारे जो हेडलाइट है वो आपको नॉर्मल हेलोजन वाले ही मिलते हैं, सिवाय आपके इस डीआरएल के। इस जगह भी ईवी लिखा हुआ आता है। तो बाहर साइड से आपने सारा चीज़ देख लिया। ऊपर साइड में आपको लंबा सा साइज़ का नॉर्मल जो डंडा वाला एंटीना होता है वो चीज़ मिलता है। अब आओ दिखाते हैं इसकी इंजन, और आपको इसकी इंजन की पावर भी बताते हैं क्या पावर अपने को डिलीवर करती है। तो ये अपना ओपन होगा इस जगह से। देखो नीचे वाले वेरिएंट में जाते हो, यानी मिडिल रेंज एमआर करके आती है जो, वो अपने को भाई पावर प्रोड्यूस करती है 45 पीएस का और 110 न्यूटन मीटर का टॉर्क। लेकिन आप ये वाली वेरिएंट लेते हो तो ये अपने को 55 पीएस का पावर और 114 न्यूटन मीटर का टॉर्क डिलीवर करके दे देता है। तो ये भाई इंजन से रिलेटेड हो गया बात। अब बैटरी पैक जो है वो इसमें लगी हुई आती है 24.2 किलोवाट या फिर करीब 24 किलोवाट आवर का, जो अपने को रेंज कंपनी के हिसाब से, कंपनी वाले कहते हैं कि 370 किलोमीटर की देती है, लेकिन मुझे नहीं लगता भाई कि 370 किलोमीटर देगी। कंपनी वालों को क्या है वो तो कह ही देते हैं। ये गाड़ी अगर ना आपको 250, 230 इतना भी रेंज दे देना तो मस्त डील है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप नॉर्मल अपने टाउन जैसे छोटे मोटे शहर वाले एरिया में लेकर चल सकते हो। अब रही बात चार्जिंग से रिलेटेड, क्योंकि भाई अब इलेक्ट्रिक कार ले रहे हो तो हर कोई चार्जिंग रेंज इन सब के बारे में सोचता ही है। तो वैसी कोई प्रॉब्लम वाली बात है नहीं। आपको दो तरह के इस जगह पोर्ट मिल जाते हैं। ये आप देख रहे हो, ये है आपके जो स्टेशन पर आप चार्ज करोगे या फिर फास्ट चार्जिंग के लिए। ये अपने को गाड़ी चार्ज करके दे देगी जो फास्ट वाली आती है 0 टू 80% एक घंटा में। और अगर आप घर में ही 7.2 किलो वाट आवर वाली लगवाते हो चार्जर, 7.2 किलो वाट वाली, तो वो भाई करीब साढ़े तीन घंटे में चार्ज करेगी। और नॉर्मल जो आपको गाड़ी में मिल रही है 15 एम्पियर वाली, वो 7 घंटे में गाड़ी को फुल चार्ज कर देगी। तो यही जो है टाइम आपकी लेती है ये टियागो ईवी चार्ज होने में। अब चलो बारी है इंटीरियर की। इलेक्ट्रिक जितनी भी सिस्टम थी, क्या टाइमिंग वाइमिंग सारा चीज़ आपने देख लिया। अब फीचर्स के ऊपर फोकस करते हैं। यहाँ पर आपको मिल जाते हैं विंडो से रिलेटेड कंट्रोल, जिसमें ड्राइवर साइड वाला वन टच डाउन जाता है, वन टच अप नहीं आता है, बाकी तीनों नॉर्मल मिलेंगे। इस जगह आपको ग्रैब करने के लिए जगह है, यहाँ पर स्पीकर, इस जगह O R B M fold unfold करना, हालांकि पता नहीं ये अपना भाई यहाँ से काम नहीं करता है। इग्निशन आप भले ही ऑफ कर देते हो ना तो ये बेशक से काम कर जाए। जैसे कि मैं गाड़ी लॉक किया ये फोल्ड हो जाएगा, गाड़ी मैं अनलॉक किया ये अनफोल्ड हो जाएगा, लेकिन इस जगह से ये कभी कभी करता है प्रॉब्लम। टाटा वालों का ना यही कुछ कुछ चीज़ है जो बग रह ही जाते हैं। यहाँ पर बोतल होल्डर हो गए, इस जगह टोटल जगह आपको हार्ड प्लास्टिक मिलेगा। ड्राइवर साइड वाली सीट में हाइट एडजस्टमेंट भी मिल जाएगा। इस जगह आपको लेदर वाला पूरा सीट मिलता है टॉप मॉडल में। यहाँ पर आपको ओपन करना है चार्जिंग वाला फ्यूल लीड लोग ऐसे कहते हैं उसे, अगर चार्जिंग वाला जो कवर है उसे ऑन करना है तो यहाँ से आप ऑन कर लोगे। अब आओ बैठते हैं अंदर, अंदर में दिखाते हैं। भाई गाड़ी जिस प्राइस पॉइंट पर आती है ना, साढ़े बारह लाख रुपए करीब ऑन रोड पड़ जाती है, उस हिसाब से फीचर्स ये सारे चीज़ ठीक ठाक मिल जाते हैं। अगर आपको ज़्यादा फीचर्स से प्यार नहीं है तो आप नॉर्मल इसके नीचे वाले वेरिएंट्स पर भी जा सकते हो, वहाँ पर भी आपकी जो मेन इलेक्ट्रिक ईवी वाली जो आपकी सोच है ना वो चीज़ रह जाएगी। यहाँ पर आपको ऑटो देखो हेडलाइट मिल जा रही है, ऑटो रेन सेंसिंग वाइपर मिल जा रहे हैं, स्टार्ट स्टॉप के इस जगह कंट्रोल मिल जा रहे हैं, और स्टीयरिंग व्हील जो है ये तो लेदर वाली मिलती ही है, और इसकी एडजस्टमेंट जो है ये अपने को सिर्फ टिल्ट में होती है, जिसके ऊपर क्रूज कंट्रोल के बटन आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको मिलते हैं इस हार्मन के इंफोटेनमेंट सिस्टम से related control, Android Auto, Apple CarPlay, ये सारे कार कनेक्टेड फीचर्स, दुनिया भर के जो फीचर्स है वो सारे चीज़ मिल जाएगी। और चारों डोर्स के ऊपर चार स्पीकर और ट्विटर आपको चार मिलते हैं, तो टोटल आठ स्पीकर का सेटअप हो जाता है। नीचे साइड में एसी से रिलेटेड कंट्रोल मिल जाता है, ये आपको टेलगेट अनलॉक करना उससे रिलेटेड, डोर लॉक अनलॉक से रिलेटेड, ये आपकी चार्जिंग सॉकेट आप लगा दे रहे हो और लॉक करना तो लॉक यहाँ से कर दो। ये आपकी फॉग लैम्प की हो गई। और ये भाई मिलती है रीजनरेशन से रिलेटेड, जैसे देखो इसमें टोटल ना आपको तीन चार लेवल मिल जाते होंगे। ऐसे तो नॉर्मली इसे प्रेस करेंगे तो ये ऑफ हो गया, देखो रीजन ऑफ आ गया ना, और आपको लेवल वन हो गया, इससे बढ़ता है ये चीज़, लेवल टू, लेवल थ्री, इस जगह भी ऊपर साइड में बढ़ेगा, नीचे साइड में भी शो करेगा। एम आई डी भी ठीक ठाक है, जैसा कि आपने इसके टॉप मॉडल में देखा है, सेम चीज़ मिलता है, बस ईवी है तो ईवी वाला जो है इन्फॉर्मेशन वो चीज़ मिलेगा। कितना बैटरी चार्ज है वो चीज़ बता रहा है, रेंज यहाँ पर अपने को शो कर रहा है। ये हो गया बाहर का टेम्परेचर, इस जगह आपको बैटरी का वही जो कितना बैटरी बचा वो लेवल कुछ ऐसे बार स्टाइल में बताता है। ऊपर साइड में आपको रीजन का बताएगा, इस जगह ड्राइव, फिर से रीजनरेशन, टोटल इसमें आपको मोड्स भी मिल जाते हैं, जैसे कि ये तो नॉर्मल हो गया, न्यूट्रल, ड्राइव में चला जा भाई, तो तेरी इसे यहाँ से करना होगा तो जाएगा। अब देखो ये ड्राइव में अपना चला जाएगा। एक प्रॉब्लम बताएं, जैसे कि देखो नेक्सॉन वाले ऑनर को भी सेम प्रॉब्लम था, कंपनी वालों ने भाई अभी तक ये चीज़ नहीं सुधारा है। हाँ, महिंद्रा XUV 400 आती है, उसमें काफ़ी ब्राइट जलती है। अभी तो धीरे धीरे ये शाम हो रहा है तो पता भी चल रहा है। सुबह का टाइम एकदम धूप वाला जो चीज़ होता है ना, उस टाइम आप इसमें नहीं बता पाओगे यहाँ देखकर कि आपकी कौन सी मोड पर है। इसके लिए आपको या तो इस MID पर देखना होगा, नहीं तो आप भाई खोजते रह जाओगे। ऐसे हाथ ढकोगे तो ये थोड़ी इसकी ब्राइटनेस बढ़ जाती है, इस तरीके से दिखती है। तो इसकी ब्राइटनेस बढ़ानी चाहिए थी, लेकिन कंपनी वाले भाई नॉर्मल सुस्ती कर रहे हैं। यह देखो स्पोर्ट मोड पर इस तरीके से आ जाती है, तो ये आपको मोड्स मिल जाते हैं। इसे प्रेस करते हो तो वही ट्रिप ए ट्रिप बी इन सबसे रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। ओडोमीटर आपको बताएगी कितनी है, कितनी गाड़ी चल रखी है, वो सारे चीज़ मिल जाते हैं। बारह वोल्ट के चार्जिंग सॉकेट आपको यहाँ पर मिलेंगे, मोबाइल रखने की स्पेस, एक यूएसबी चार्जिंग सॉकेट यहाँ पर हो गया। और ये तो खैर सारा यूनिट जो है एसी का मिलता है, और इसके इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिलते हैं। जैसे कि ये हमने एसी ऑन किया, यहाँ पर देखो एसी ऑन आ गया। फैन का स्पीड कम ज़्यादा करना हो वो सारा चीज़ यहीं पर शो करेगा। बहुत ज़्यादा हवा देता है भाई, इसे ऑफ कर दो। यहाँ पर आपको मिल जाते हैं ग्लो बॉक्स, अंदर साइड में मिलती है थोड़ी सी स्पेस जो कूलिंग वाली सिस्टम के साथ नहीं आती है, बस फेक टाइप का दिया गया। ऊपर साइड में भी आपको स्पेस मिल जाता है। और डैशबोर्ड तो पूछो मत भाई, काफ़ी लंबा चौड़ा सा इस गाड़ी का आपको डैशबोर्ड मिलता है, एकदम बड़ा सा साइज़ का। दो एयर बैग आपको मिल जाएंगे। ऑटो डिमिंग वाली IRVM नहीं मिलती है, ये आपको मैनुअल वाली मिलती है। सनवाइजर इस जगह मिल जाते हैं, इसमें आपको मिरर भी मिल जाते हैं। तो मोटा मोटी इतना सा फीचर्स भाई आपको मिलता है इस गाड़ी में, फ्रंट यानी ड्राइवर साइड वाली सीट से। अब चलो पीछे लेकर के चलते हैं, पीछे क्या चीज़ मिलता है। मैं जिस बंदे को ना इलेक्ट्रिक कार लेना होगा और कम बजट या फिर शॉर्ट डिस्टेंस करना है, उनके लिए एक नंबर डील है। यहाँ पर आपको ट्विटर, इस जगह स्पीकर, ये हो गया विंडोज से रिलेटेड कंट्रोल, डोर लीवर मिल जाते हैं। और स्पेस की क्या बात करें, स्पेस आपको लगभग वैसे ही मिलता है। ये देखो इतना सा स्पेस मिल रहा है। स्पेस से रिलेटेड सेम आपको जितना इसके इंजन वाले या फिर पेट्रोल इंजन वाले में जितना स्पेस मिलता है वही सेम स्पेस यहाँ मिलता है। दो आपको हेडरेस्ट इसमें भी मिल जाते हैं, नीचे वाले वेरिएंट्स में भी जाते हैं वहाँ पर भी मिलते हैं। इसमें भी आपको एडजस्टेबल नहीं मिलेंगे भाई, कंपनी वालों को ये चीज़ एडजस्टेबल देने चाहिए थे, बट नहीं देते हैं। मैगजीन होल्डर तक कंपनी वाले इसमें नहीं देते हैं। ये देखो बिल्कुल प्लेन सा, यहाँ पर भी प्लेन सा। एक बोतल होल्डर मिल जाता है, एक बारह वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है। और रीडिंग लैम्प भाई कंपनी वाले इस जगह देते हैं चिपका।
तो इतना सा चीज़ आपको मिलता है इस tata tiago ev की सबसे टॉप मॉडल यानी XZ प्लस ये वाली जो वेरिएंट आपके सामने खड़ी है इस गाड़ी में। तो आपको कैसी लगी ये गाड़ी आप हमें कमेंट करके बताएं। भाई मिलते हैं जल्दी आपसे अगली वीडियो में। अगली वीडियो तक ड्राइव सेफ, बी सेफ।